तो भाई मेन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी बात, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो कमेंट कर रहे थे कि दिवाली के ऊपर जो कोर्सेज के प्राइस हैं उनके ऊपर ऑफर निकाल दो। मेरा स्पेसिफिकली प्लान नहीं था तो मैं अलग से स्पेशल वीडियो नहीं बना रहा हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ कि दिवाली तक जो कोर्सेज हैं उनके जो प्राइसेस हैं, जो ऑफर प्राइस होता है उतने हमने रिड्यूस कर दिए हैं, ठीक है। तो जितने भी बच्चे फ़िलहाल एनरोल करने की सोच रहे थे कोर्सेज के अंदर, मैथ का हो या Reasoning का हो, वो ऑफर प्राइस पर अवेलेबल है। आप ऐप पर जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है। अभी मेन वीडियो में हेलो डियर, आपका स्वागत है इस वीडियो के अंदर। मैं भूतेश आपको e1 coaching center YouTube channel पर वेलकम करता हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसी बात बताने वाला हूँ, एक ऐसी गलती जो जनरली कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले मैक्सिमम स्टूडेंट करते हैं और ये चीज़ उनसे करवाई जाती है, और उस गलती के कारण बिना वजह का स्ट्रेस, एक तो होता है काम का स्ट्रेस, मतलब कि जो स्ट्रेस हमें लेना चाहिए है, जो हमें लेना ही पड़ेगा सक्सेसफुल होने के लिए। एक है बिना वजह का, जिस चीज़ से हमें कोई फ़ायदा भी नहीं होना, फिर भी फालतू का स्ट्रेस हम ले रहे हैं। वो गलती ये है कि बिकॉज कि ये तो ऑफ कोर्स है कि भाई कंपटीशन हाई है, हमें अगर नौकरी लेनी है तो हमें बढ़िया तरीके से पढ़ना पड़ेगा, है। लेकिन खास करके मैथ्स के अंदर फिर स्टूडेंट इस बात के कारण क्या करते हैं, ये करते हैं कि कोई भी क्वेश्चन जब वो मैथ्स का करते हैं तो खुद के ऊपर एक टाइमर लगा लेते हैं। फिजिकल टाइमर भले ही वो ना लगाएं, एक मेंटल एक मेंटल टाइमर ज़रूर लगा देते हैं कि यार इस क्वेश्चन को करने में तो बहुत ज़्यादा वक्त लग गया। वो ये कोशिश करते हैं कि हर एक क्वेश्चन को मैं तीस सेकंड में करूँ, पैंतालीस सेकंड में करूँ, एक मिनट के अंदर करूँ। तो इससे दो रीज़न मैं आपको बताऊंगा मेनली जिसके कारण आपको ये नहीं करना चाहिए, ठीक है। एक तो दो के अलावा एक तीसरा रीज़न ये सुन लो। एक तो हर एक क्वेश्चन ऐसा नहीं होता जो आप एग्ज़ाम में पैंतालीस सेकंड में कर पाएंगे। कई क्वेश्चन ऐसे होंगे एग्ज़ाम में जिनको करने के लिए आप डेढ़ मिनट या दो मिनट भी लोगे, ठीक है। उन क्वेश्चंस को आप स्किप करोगे फर्स्ट राउंड में और उसके बाद उनको करने में शायद आप डेढ़ या दो मिनट भी ले लो। और कई क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जिनको करने में आप टेन सेकेंड लेंगे। एक तो ये बात होगी। इसके अलावा दूसरी बात ये कि जब बच्चे सीख रहे होते हैं उस वक्त भी वो ये सोचते हैं कि मैं पैंतालीस सेकंड में कर दूँ, मैं तीस सेकंड में कर दूँ। तो भाई कभी भी जल्दबाजी में सीखा नहीं जाता, या फिर सीखा भी जाएगा तो अच्छे से सीखा नहीं जाता जल्दबाजी के अंदर। मान लो आप बॉक्सिंग की तैयारी कर रहे हैं तो आप पहले दिन ही अगर उतना अच्छा परफॉर्म करोगे जितना अच्छा आपको कंपटीशन में प्रिपेयर करना चाहिए, तो आप तैयारी करने आए ही क्यों थे, क्यों ना सीधा ही कंपटीशन खेल लिया होता।
तो जब हम सीखेंगे, हम सीख ही इसीलिए रहे हैं ताकि जिस दिन फाइनल हम एग्ज़ाम देंगे उस दिन हम अच्छा परफॉर्म कर पाएँ, या फिर लास्ट उससे एक महीने पहले, दो महीने पहले, तीन महीने पहले हमारी बढ़िया तैयारी हो जाए। ऐसा नहीं कि हम पहले दिन आए हैं उसी दिन हम बेहतरीन परफॉर्म कर रहे होंगे। तो एक तो सीखने में अड़चन डालती है ये चीज़, ये प्रेशर, किसी भी क्वेश्चन को जल्दी करना, ठीक है, क्योंकि सीखने में वक्त लगता है। जब आप चीज़ों को सीखोगे, प्रैक्टिस करोगे, तो आप उसको बाद में जल्दी कर पाओगे। पहली बात, सीखने में अड़चन डालती है। दूसरी बात, आपने ये ऑब्जर्व किया है कि मान लो आप एक घंटे का मॉक टेस्ट दे रहे हो, या फिर पहले टीयर टू का दो घंटे का टेस्ट हम देते थे, जब दो घंटे का हम टेस्ट देते हैं तो दिमाग थका थका सा रहता है, थक जाता है, स्ट्रेस आ जाता है। हम्म, क्यों? क्योंकि एक घंटे आप स्ट्रेस में थे, है ना, जल्दी जल्दी क्वेश्चन को करना था, डिसीजन बनाना था, इस क्वेश्चन को करूं ना करूं, कब करूं, ऐसे, तो दिमाग के ऊपर प्रेशर बना हुआ था। तो मान लो आपने सिलेबस पूरा भी कर लिया, अब आप दिन के सौ डेढ़ सौ या जितने भी क्वेश्चन आप मैथ के कर रहे हैं, आप टेस्ट नहीं दे रहे, फिर भी आप, आपने सीख लिया। अब आपके मन में आएगा क्या सर सीखने के बाद ये टाइमर लगा सकते हैं? नहीं। क्या पूरा दिन स्ट्रेस में रहना आपके दिमाग के लिए सही रहेगा? तो रिलैक्स होकर प्रैक्टिस करो। जब आप सीख रहे हो, भले ही आपने एक बार सिलेबस कर लिया, जब आप रिवाइज कर रहे हो तो क्वेश्चंस को मेंटली करने की कोशिश करो कि आप ज़्यादातर क्वेश्चंस, ज़्यादातर स्टेप्स मेंटली कर पाओ, ताकि एग्जाम में हम उनको मेंटली करेंगे, लिखना स्किप कर देंगे तो फास्ट हो जाएंगे। लेकिन ये जो टाइमर का स्ट्रेस है ये अपने दिमाग के ऊपर से हटाओ। टाइमर का स्ट्रेस अपने दिमाग पर तभी डालना है कब? जब आप मॉक टेस्ट दे रहे हो। अपनी स्पीड बढ़ानी है, एक की बजाय दो मॉक टेस्ट दे लो दिन में, फ्रीक्वेंसी बढ़ा दो मॉक टेस्ट की। लेकिन उसके अलावा जब आप तैयारी कर रहे हो तो चीज़ों को सीखो, ऑब्जर्व करो, क्वेश्चन जल्दी हो जाए तो भी ठीक, थोड़ा सा टाइम लेकर हो जाए तो भी ठीक। ये जो टाइमर की तलवार गले पर लटकाते रहते हो, हैं, डेमोकल स्वॉर्ड, ये मत लटकाया करो, ठीक है। बिना वजह का स्ट्रेस पड़ेगा, बिना वजह ये आपको तंग करेगी। उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आई होगी। और आपकी क्या राय है इस चीज़ के बारे में, आपको ये समझ में आई है या आपकी कोई और राय है, जो भी आप कहना चाहेंगे वो डेफिनेटली वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, मैं कमेंट डेफिनेटली पढ़ूंगा, ठीक है। फिर से ऐसे ही किसी काम की वीडियो के अंदर मिलते हैं। Bye bye, take care.